Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में शेयर करने जा रही एक बहुत ही टेस्टी और फटाफट से बनने वाली सब्ज़ी। तो आपके घर में जो थोड़ी थोड़ी सब्ज़ियाँ बच जाती हैं ना तो उसे मिला के आप कैसे टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हैं। आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी, चावल के साथ में खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर आपको चाहिए सब्ज़ियाँ। तो आपको चाहिए पत्ता गोभी। तो ये आधा पत्ता गोभी ली है जिसे हमने सही से कट कर लिया, एक शिमला मिर्च ली है, एक गाजर ली है, साथ में तीन आलू लिए हैं और एक कप मटर ली है। आप इसमें चाहें तो लौकी ले सकते हैं, फूल गोभी ले सकते हैं, बैगन है, अरबी है, ये भी ले सकते हैं। एक कढ़ाई में आपको लेना है दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल और इसे आप पहले गर्म होने देना। इसके बाद में आपको इसमें डालना है आधा चम्मच जीरा। फ्लेम को आपको लो रखना है एक बार ऑयल गर्म होने के बाद में। तो यहाँ पर हमने दो पिंच हींग इसमें डाल दी है, साथ में यहाँ पर हमने लिए हैं दो तेज पत्ता और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और इसे हल्का सा आपको मिक्स करना है ताकि ये चीज़ें बेस में ना लगे। अब यहाँ पर जो सब्जियाँ हमने कट करके रेडी रखी हैं वो इसमें डाल देते हैं। अभी आपको जितनी सब्जियाँ इसमें दिख रही है ना, बनने के बाद में ये बहुत कम हो जाएगी। तो यहाँ पर डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और आपको इसे अच्छे से पहले मिक्स करना है। देखिए जितनी भी सब्जियाँ हमने इसमें ली है उसमें काफ़ी मात्रा में पानी होता है, बट फिर भी आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं ताकि सब्जियाँ बेस में ना लगें। बट आप इसमें एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना क्योंकि सब्जियों में पहले से पानी होता है। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब आपको इसे ढककर पकाना है। बीच बीच में आपको इसे चेक करते रहना है, पानी नहीं है थोड़ा सा पानी आप इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर ये देखिए सब्ज़ी अच्छे से पककर तैयार हो गई है, दिखने से पता चल रहा है। और इसमें ना मान लीजिए थोड़ा बहुत पानी रहता है ना, तो फ्लेम को आप मीडियम कर देना, पानी को आप ड्राई कर देना और सब्जियों को आप चेक कर लेना। पत्ता गोभी रहती है जो थोड़ा सा टाइम लगाती है और सब्जियों के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर ये सब्जियाँ हो गई हैं। इसमें हमने एक टमाटर लिया है जिसे हमने रफली कट कर लिया है, ये इसमें डाल दिया है। और आपको इसे इसमें हल्का सा मिक्स करना है और फिर आपको इसे पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप इसे वापस से रख देना। ध्यान रखना सब्ज़ी को ना ओवर कुक नहीं करना, इतना होना चाहिए कि सब्ज़ी ना खिली खिली दिखनी चाहिए। और इसे आप इस तरीके से एक बार चेक कर लेना, इसमें पानी नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने इसमें टमाटर डाला होता है। टमाटर पक जाना चाहिए और पानी रहता है ना तो फ्लेम को मीडियम कर देना और फिर लो कर देना। इसमें डालना आधा चम्मच धनिया पाउडर, साथ में इसमें जाएगा आधा चम्मच से थोड़ा सा कम लिया है आमचूर पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, साथ में वन थर्ड स्पून काली मिर्च पाउडर, वन थर्ड स्पून हमने लिया है जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी रब करके आप इसमें डाल देना। आपको इसमें लेना है आधा चम्मच गरम मसाला और ये हरी मिर्च ली है हमने। अब आपको क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से मिक्स करना है कि सब्ज़ी ना मैश नहीं होनी चाहिए, वो थोड़ा सा दिखनी चाहिए। और फिर आपको अच्छे से मिक्स करने के बाद में पाँच से सात मिनट के लिए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनने देना। ये जो मसाले हमने डाले हैं ना, इसका जो फ्लेवर आता है ना, उसके बाद में ये देख सकते हैं आप सब्ज़ी का कलर अच्छा आ गया है, एकदम मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। मसाले जबकि किचन में आपको इजीली अवेलेबल होते हैं, कोई मेहनत आपको नहीं करनी है, बट जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। और ज़रूरी नहीं है कि आपके पास में जो मैंने सब्ज़ियाँ ली हैं वो सभी अवेलेबल हों, तो जो ना हो उसे आप स्किप कर सकते हैं, तो भी आप इसे बना सकते हैं। और आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी, चावल किसी के भी साथ में सर्व कर सकते हैं, टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पर हमने कुछ बची हुई सब्जियों से मिक्स वेज तैयार किया है। तो यदि आपको मेरी आज की सब्ज़ी पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलना, शेयर करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी। Thank you.